Hello everyone, as true with Em Singh में मैं अपने सबी वीवर्स का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ हमेशा की तरह evening में मैं आ गई हूँ आपके partners की collective level पे current energies और उनका next action आपकी तरफ क्या होगा ये हम देखने की कोशिश करेंगे सबसे पहले हम tarot से देखेंगे आपके person की collective level पे current situation और आपसे क्या कहना चाहते हैं, आपको क्या बताना चाहते हैं ये भी हम देखने की कोशिश करेंगे ठीक है तो शुरू करते हैं प्लीज गाइड करें इंजल्स मेरे व्यूवर्स के पार्टनर्स की कलेक्टिव लेवल पे करेंट एनर्जीज क्या चल रही है आज के दिन में करेंट एनर्जीज करेंट सिचुवेशन विल टेक सिक्स कार्ट और एट कार्ट देखेंगे तो मोर कार्ट दो कार्ट और एंजल्स वन मोर कार्ट बॉटम अफ देखेंगे हमारे पास सेवन फेंटिकल्स साइन्स यहां पर सभी हैं वियाव कैप्रिकॉन वर्गो टॉरस अक्वेरियस लिब्रा जैमिनाई एरीज लियो सेजिटेरियस एंड कैंसर पाइसिस स्कॉर्पियो सभी साइन है यहां पर सबसे इंपोर्टन जो चीज यहां पर निकल कर आई है वो है आपके परसन की जो स्ट्रगल है वो यहां पर नजर आ रहा है आपके परसन कलेक्टिव लेवल पर बहुत जादा स्ट्रगल कर रहे हैं सबसे पहले तो यहाँ पर waiting period जो है इसे end करना चाहते हैं जो यह इंतजार कर रहे हैं इतने time से अब situation ठीक होगी अभी आपके पास आएंगे अभी आपके साथ reunite होगे सब situation अब ठीक होगी अब ठीक होगी इस situation में इन्होंने काफी समय लगा दिया है बहुत time इन्होंने ले है बहुत slow energy है यह बात का एसास इनको भी है कि इन्होंने सालों लगा दिये हैं इस relationship में commitment के लिए साथी साथ यह इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा isolated भी feel कर रहे हैं बहुत ज़्यादा खेला बहुत ज़्यादा overthinking की energy है बहुत ज़्यादा struggle यहाँ पर नज़र आ रहा है साथी साथ यहाँ पर एभी नज़र आ रहा है कि यह ऐसा नहीं है कि यह आप से दूर हैं बहुत ज़्यादा enjoy कर रहे हैं happy हैं और अपनी life को अच्छे से जी रहनो यह suffering की energy में हैं बहुत ज़्यादा suffer बहुत ज़्यादा hurt यहाँ पर नज़र आ रहा है तो आपके person खुद खुद ऐसा manifest कर रहे हैं कि इनकी शादी आपके साथ हो इनके साथ आपका reunion हो पर्मानेंट reunion हो temporary reunion यह खुद भी नहीं चाते यह situation को लेकर काफी हद तक planning करते हैं strategy बनाते हैं चीजों पर workout करनी की पूरी कोशिश कर रहे हैं यह भी चीज़ें यहाँ पे नज़र आ रहे हैं बीच बीच में जब इनसे नहीं रहा जाता जब इनसे बरदाश नहीं होती है energy तब यह आपकी तरफ वापस भी आते हैं आपको call message भी करते हैं जिन मेंसे आप मेंसे कई लोग को ऐसा लगता है कि यह आए ही क्यूं अगर इनको commitment नहीं देनी रहती है तो लेकिन actually में इनकी जो energy है काफी suffering वाली है ठीक है तो यहाँ पर जो situation इनकी निकल कर आई है उसके according तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यह बहुत happy नहीं है definitely यह hurt है suffering में है sleepless night है tension है बहुत जादा और current situation में यह आपके बारे में सोच भी रहे है source से connect होने की energy है यहाँ पर divine से help लेने की यह divine से pray करन की energy है कि प्रभू जो भी है मेरे भागय में आप देख लो और अगर आपने भेजा है इने मेरे life में तो इनको अपनानी की शक्ती भी दो इनके लिए कुछ action लेने की शक्ती भी दो यह चीजे यह खुद यहाँ पर pray करते हुए नजर आ रहे हैं so कुछ cards मैं और यहाँ पर clarify करूंगी please clarify करें इंजर इतनी slow energy क्यों है क्यों इतना time लग रहा है reason क्या है इतना time लगने के पीछे बहुत सारे लोगों के life में जो main reason है वो है transformation sudden चीजें खतम नहीं हो सकती कुछ चीजें को change होने में कुछ situation को change होने में समय लगता है तो यहाँ पर change होगा जरूर लेकिन यहाँ पर it will take some time हो सकता है कुछ ऐसी situation हो जिनने suddenly change नहीं किया जा सकता suddenly उस situation से बाहर नहीं निकला जा सकता क्या message या call करेंगे आपको आपके person यहाँ पर we have two of pentacles, juggling की energy है but we have three more cards, four more cards miss तो बहुत जादा करते हैं आपको, we have ace of cups definitely emotions है, feelings है, love है यह आपको लेकर बहुत जादा positive भी है, protective भी है आपको खोना भी नहीं चाहते then we have source of fire, passionate है, romantic है आपको लेकर यहाँ पर insecurity की वज़े से थोड़ा सा commitment को लेकर यह juggling phase में है, लेकिन overall love के मामले में there is no doubt कि यह आप से प्यार नहीं करती या नहीं करते, no, ऐसा नहीं है बिल्कुल यह आप से प्यार करते हैं, बिल्कुल आपकी तरफ आना चाहते है but protective भी हैं, आपको खोना नहीं चाहते किसी भी हाल में emotions भी बहुत हाई है, romance और passion भी बहुत हाई है सिर्फ यहाँ पर एक situation है, वो है fear, fear of losing someone close maybe family, maybe third party situation, कोई ऐसी situation है, जो कि solid है जिसको M.I. छोड़ कर बाहर नहीं निकला जा सकता, तो यह चीज़े हैं, यहाँ पर maybe some responsibility, क्या situation है, जादतर लोगों के life में क्या situation है we have, कुछ लोगों के life में बच्चे reason है, कुछ लोगों के life में number three friends या family, कुछ लोगों के life में definitely यहाँ पर confusion है, इनके life में multiple choices की energy है priority किसे दे, आपको priority ना दे तो दूसरी situation में problem हो जाती है यहाँ पर हो सकता है कि career को लेकर confusion है, या family क्या बोड रही है और आप क्या बोड रहे हो, दोनों में conflict है, यह किसकी सुन है, इसी लिए it will take time तो यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जो की action का wait कर रही है और action होगा जरूर, proper, perfect timing आने पर जिस time का यह खुद भी wait कर रहे हैं, या कर रही है डिपेंड आपके person male है, female है Let's check कि आप से क्या कहना चाते हैं आपके partners collective level पे मेरे viewers के लिए क्या message angels अभी इस वक्त आप से क्या कहना चाती है या क्या कहना चाते है we have chemistry new love, engagement true love romantic feelings finances and career, calling your soulmate, getting to know each other, make the effort and wedding कुछ लोगों के person अभी इस वक्त ये कहना चाते हैं कि उनके घर में शादी की या engagement की बाते चल रही है जिसको लेकर यह बहुत जादा disturbed है अगर आपके person female है तो भी male है तो भी possibility है कि वो आपसे प्यार करती है या करते हैं वो आपको अपना soulmate समझते हैं वो आपसे true love करते हैं आपके साथ chemistry feel करते हैं जितनी भी feelings हैं आपको लेकर हैं आपके लिए dedicated हैं आपसे शादी करना चाते हैं आपके साथ अगे बढ़ना चाते हैं इस relationship में लेकिन यहाँ पर problem जो है वो third party की है ये जो यह पर्सन है यह true love करता आपसे या करती है यह person आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं इस relationship में इस relationship को एक soulmate की तरह देखते हैं जैसे कि आप दोनों में एक soulmate bond है आप दोनों एक दूसरे को काफी अच्छे से जानते हैं आप दोनों की chemistry बहुत deep है लेकिन problem यहाँ पर यह है क आप में से कई लोगों के partner के life में या तो career issues की वज़े से वो properly आपको commitment नहीं दे पा रहे हैं there are some financial issues और या तो उनके life में जबरदस्ती उनकी किसी other person के साथ engagement या marriage fix करने के लिए पीछे पड़े हैं उनके parents ये message ये आपको देना चाहती है या देना चाहते हैं तो अगर आपकी बात हो रही है तब तो ये चीज़े आपसे वो खुद discuss करेंगी या करेंगे बढ़ अगर ये बाते नहीं हो रही है तो possible है कि आपको इनके बारे में information लेने की जरूरत है because यहाँ पर ये चीज़े निकल कर आई है कुछ लोगों के लाइफ में आपके person ये बताना चाहते हैं कि हो सकता है वो already married हो और बच्चों की वज़े से maybe X को release नहीं करा है अभी तक जिसकी वज़े से आपके साथ reconcile नहीं हो पा रहे maybe इनकी जो wife है या इनके जो husband है उनके साथ ये happy नहीं है एक toxic situation है लेकिन क्योंकि responsibilities है ये उसे छोड़ भी नहीं सकते भाग भी नहीं सकते उससे पीछे तो कुछ लोगों के life में इसलिए भी commitment नहीं मिल पा रही है maybe ये ऐसा कुछ भी आपको बताना चाह रहे है so depend करता है because ये reading एक person नहीं देखता है collectively लोग देखते है तो यहाँ पर कई चीज़े निकल कर आ रही है लेकिन over and all ये आपके साथ reconcile होना चाहते है ये matter करता है कि ये आपको छोड़ना नहीं चाहते आपको hurt करके move on नहीं करना चाहते next action क्या होगा मेरे viewers की तरफ next action क्या होगा angels मेरे वीवर्स की तरफ उनके पर्सन का next action one more card, one card only ज्यादा आ रहे हैं we have four of water death, ten of earth and seven of water seven seven की energy है यहाँ पर यहाँ पर collectively जो number निकल कर आए है वो है one four four one four one one three one three seven seven ये कुछ number यहाँ पर निकल कर आए है angel numbers आपके person देखे ये आप से शादी करना चाहते हैं आपके साथ completion चाहते है ये दो चीज यहाँ पर है लेकिन आपके person के life में एक दो problem नहीं है problem का पूरा जो बोलते हैं पूरा गठर इनके पास है पूरी गठरी है इनके पास problems की एक problem खतम होती है दूसरी आ जाती है इस तरह की situation है जो आपके person को एकदम बांध कर रख दिया है इनके आखों पर पट्टी बंद गी इनको समझ में नहीं आ रहा कि आप करें तो करें क्या ये वाली चीज़े हैं लेकिन ये फिर भी हिम्मत नहीं हा रहा है ये अच्छी बात है चेंज लेकर आ रहे अपने behavior में अपने pattern में कि क्या किया जा सकता है आपसे बात भी करना चाते हैं इस relationship में clarity भी देना चाते हैं पहले ये back out करते थे भागते थे चीज़ों से लेकिन अब भागना नहीं चाते है अब clarity लेकर आना चाते है तो आज की reading में 7 number बहुत important है guys 7 hours के अंदर 16 hours के अंदर या 25 hours के अंदर ये चीज़े resonate कर सकती है देखते हैं इंजल्स आज के दिन में आपको क्या message देना चाते है इंजल्स के तरफ से क्या messages है आज के दिन में मेरे viewers के लिए क्या messages है inspire others inspire others का card है पहला message love is your energy second चलिए एंजल्स से कुछ पूछते हैं क्या हमें इन दोनों ही color के cards मिलेंगे क्या और same same card लेने का मन कर रहा है चलिए कुछ कुछ similar है and we have same same card so मन कर रहा था मेरा same same card देखने का और एंजल्स ने दे भी दिये inspire others, trust your intuition अपनी intuition पर ध्यान रखिए inspire कीजे others को अगर आपकी कोई story है आपके कोई experiences है तो अगर आपके सामने कोई ऐसे friend है कोई ऐसे relative है जो की बहुत lower vibration में है या आप ने बहुत struggle करके अपने आपको settle किया है और आप अपने कुछ experiences किसी ऐसे new comer को दे सकते हैं जो की बहुत struggling phase में है तो इससे उसको energy मिलेगी उसको एक हिम्मत मिलेगी तो आप जिस भी level का inspiration आप किसी के लिए set करें उतना अच्छा है और अपने intuition पर trust करें Love is your energy, know your truth अपने बारे में जानने की कोशिश करें Who are you? क्या आपके पास सिर्व वही नाम है जो आपको माबापने दिया है या आपका अपना भी कोई अस्तित्व है इस धर्ती पर आप क्यों आए है क्या करने आए है और आप क्या कर रहे है एक सुबह से उठने के बाद एक रात को सोने तक आप क्या करते है ऐसा क्या करते हैं जो worth है ठीक है अगर वो worth है तो proud कीजे अपने आप पर and say thank you to universe कि आपको उन्होंने ऐसा कारे दिया जो की worth है और अगर आप ऐसा कारे करते हैं जो की बिल्कुल भी worth नहीं है तो अपने आपको dedicate कीजे उन चीजों की तरफ जो आप करें और आप जब उपर जाएं तो आप जवाब दे सकें कि आपने इस life में क्या किया तो ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है तो ये थी आज की energy आज का message आपके लिए angels की तरफ से hope is messages से आपको कुछ guidance मिली हो reading पसंद आई हो like ज़रूर करें और अगर channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दे bell notification प्रेस कर दे ताकि notifications आपको तुरण मिल जाए so thank you so much guys take care of yourself bye bye